तो गाइज अगर तुम डुओलिंगो का प्रैक्टिस टेस्ट रेगुलरली दे रहे हो बट तुम्हें अपने आप में कोई इंप्रूवमेंट इंक्रीज होती नहीं दिख रही, यानी कि अगर तुम रोज टेस्ट दे रहे हो और रोज एक ही रिजल्ट आ रहा है और वो भी अच्छा नहीं आ रहा, कुछ इंप्रूव नहीं कर पा रहे तुम डेली, बस टेस्ट पागलों की तरह दिए जा रहे हो दिए जा रहे हो, तो आज तुम्हारे लिए मेरे पास पांच ऐसे तरीके हैं जिससे तुम अपना टेस्ट इंप्रूव कर सकते हो। और मैं एक चीज़ बताता हूँ, पास आओ, कि इतनी भी इंप्रूवमेंट अगर तुम डेली करोगे ना तो एक दो महीने में तुम्हारा टेस्ट बहुत ईजिली क्लियर हो जाएगा। और फिफ्थ वन वो मेरा पर्सनल फेवरेट है और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो तो बिल्कुल स्किप मत करना। तो स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट से, जो कि है प्रॉब्लम फेसिंग क्वेश्चंस। तो सबसे पहले जब भी तुम प्रैक्टिस टेस्ट दे रहे हो डुओलिंगो का, तो याद रखना कि जो भी क्वेश्चन में तुम्हें दिक्कत आ रही है, जैसे कि क्लॉक टेस्ट हो गए या फिर फिल इन द ब्लैंक्स हो गए या पिक्चर डिस्क्रिप्शन हो गया, कॉम्प्रिहेंशन हो गया, रीडिंग हो गया, राइटिंग, स्पेलिंग, जो भी है उसको तुम नोट डाउन कर लो एक पन्ने के ऊपर। उसके बाद ये फाइंड आउट करो कि तुम्हें जो दिक्कत आ रही है वो क्या वो स्पीकिंग में है, क्या वो रीडिंग में है, क्या वो राइटिंग में है, क्या वो लिसनिंग में है। तो जो भी प्रॉब्लम है उसको एक वेन डायग्राम में मतलब समझ के देखो कि मोटा मोटा प्रॉब्लम क्या है। तो अगर तुम्हारी लिसनिंग की प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व कैसे करते हैं उसकी वीडियोस देखो, उस पर थोड़ा रिसर्च करो। तो उन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करो जहाँ पे तुम अभी वीक हो, क्योंकि जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है उसको तुम होल्ड पे कर सकते हो, बट जो वीक को है उसको सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करनी बहुत जरूरी है। इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। Tip number two is time management. कई क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें तुम्हें टाइम कम पड़ जाता है, या ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसमें तुम बहुत जल्दी करके बैठ जाते हो। मोस्टली वो राइटिंग वाले होने चाहिए मेरे हिसाब से। तो अब वो जो टाइम तुम्हें कम मिल रहा है वो क्यों टाइम कम पड़ रहा है? क्या वो तुम्हारी टाइपिंग स्पीड कम है, क्या तुम्हें थॉट्स नहीं आ रहे इतने ज़्यादा, क्या तुम स्टोरी नहीं बना पा रहे, क्या तुम्हें समझ नहीं आ रहा पिक्चर में क्या है, उसको फाइंड आउट करो, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट में से यही फोकस करना है हमें कि जो भी टाइम मैनेजमेंट के रिगार्डिंग चीज़ें हैं, जो टाइम मैं मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ हर क्वेश्चन का, मुझे वो क्वेश्चन और लिखने हैं कि हाँ भाई मेरे इस क्वेश्चन में मैं इस तरह बहुत टाइम इन्वेस्ट कर रहा हूँ, तो हम उसके ऊपर बात कर सकते हैं कि हाँ उसको हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो थर्ड पॉइंट हमारे पास इसी से आता है कि how to deal with stress, और वो जो घबराहट एंजाइटी होती है टेस्ट देने से पहले उसको कैसे मैनेज करना है। तो इसमें सिंपल सा लॉजिक ये है कि तुम पहले तो देखो अगर तुम्हें स्ट्रेस हो भी रहा है नहीं हो रहा, क्योंकि कई बच्चों को बहुत ज्यादा स्ट्रेस हो सकता है। कई लोग मैं मेरे को ऐसे मिले हैं जो बोलते हैं कि मैं वैसे इंग्लिश में अच्छे से बात कर लेता हूँ, बट जैसे कैमरा खुलता है या फिर जैसे एग्जाम स्टार्ट होता है मैं पैनिक करना शुरू कर देता हूँ। उसको कैसे मैनेज कर सकते हैं? ये कर सकते हैं उसके लिए कि create a real type scenario. मतलब यूं मान के चलो कि तुम प्रैक्टिस नहीं दे रहे, यूं मान के चलो कि तुम रियल में टेस्ट दे रहे हो, तुम्हें बिल्कुल जो एनवायरनमेंट है तुम्हारा बिल्कुल वैसे ही क्रिएट करना है जैसे कि तुम बिल्कुल रियल टेस्ट दे रहे हो। सेम तुम्हें किसी को डिस्टर्ब मतलब बोल रहा है कि भाई कमरे में मत आना, तुम्हें एक घंटे के लिए अलग बैठना है, तुम्हें बिल्कुल ऐसे एग्जाम देना है जैसे तुम बस ये तुम्हारा फाइनल अटेम्प्ट है, इसके बाद तुम नहीं दे सकते हो। मैं प्रैक्टिस की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर मान लो तुम्हें अभी भी वो फील नहीं आ रही कि यार नहीं मेरे को अभी भी बैक ऑफ द माइंड चल रहा है कि ये प्रैक्टिस ही है, कुछ दांव पे लगा दो। तो जैसे कि मान लो मैं बोलता हूँ कि अगर मैंने ये टेस्ट सीरियसली नहीं दिया, या फिर मैंने ऐसा फील किया कि यार छोड़ना प्रैक्टिस टेस्ट ही तो है, या फिर मैंने इतने एफर्ट नहीं डाले जितने मुझे डालने चाहिए थे, तो मैं आज के दिन इंस्टाग्राम नहीं चलाऊंगा, या फिर मैं आज के दिन इस किताब के इतने पन्ने पढ़ूंगा। तो गिव योरसेल्फ अ टास्क ताकि तुम वो चीज़ अचीव कर सको। तो this is the best tip मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि स्ट्रेस बहुत लोगों को हो जाता है एग्जाम से पहले, चाहे वो प्रैक्टिस टेस्ट में कितना अच्छा करे, जैसे वो टेस्ट स्टार्ट होता है ना, ठीक है, तो please follow this one. Fourth one is copy what you are writing in the test. मान के चलो कि तुम कुछ लिख रहे हो, अब तुम्हें ये नहीं पता कि वो जो तुमने लिखा है वो सही है गलत है। और मैं तुम्हें ऑनेस्टली बताऊं तो ये टेस्ट जो तुम देते हो प्रैक्टिस वाला, वो भी एसेस नहीं करता इस चीज़ को, क्योंकि इस टेस्ट के अंदर ऐसा कुछ टेक्नोलॉजी नहीं है कि वो तुम्हारे राइटिंग और स्पीकिंग वाले को स्कोर कर सके। तो बेटर ये है कि तुम खुद ही अपना टेक्स्ट लिखा हुआ कॉपी कर लो, उसके बाद टूल्स लाइक ग्रामरली, चैट जीपीटी, उस पर जाके तुम अपना टेक्स्ट पेस्ट करो और वहाँ पे उनसे पूछो कि तुम्हारी ग्रामेटिकल मिस्टेक क्या थी और कहाँ पे तुम इंप्रूवमेंट कर सकते हो। तो this way you can improve yourself in writing, specially writing, क्योंकि राइटिंग को तुम कॉपी कर सकते हो, और या फिर तुम बाकी जो मॉड्यूल्स होते हैं उनके स्क्रीनशॉट ले सकते हो और तुम चेक कर सकते हो बाद में गूगल पे जाके कि क्या वो वर्ड्स ठीक थे, क्या मैंने ये ठीक किया है। तो सिर्फ प्रैक्टिस जो नहीं तुमने कर दिया, स्कोर लिया, खत्म। तुम्हें उस प्रैक्टिस में जो तुम्हारा स्कोर आ रहा है उसको इम्प्रूवमेंट करने के लिए तुम्हें क्या क्या करना है उस पर फोकस करना है, और ये वीडियो उसी को कवर कर रही है। तो कंटेंट अब तक अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि अब आने वाला है हमारा लास्ट पॉइंट। और सब्सक्राइब करने से पहले आगे मत बढ़ना, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूँ ये सब। तो सब्सक्राइब मी, क्योंकि बहुत लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। ये परसेंटेज देखो कितना ज़्यादा लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे, सिर्फ वीडियो देख के चले जाते हैं। बिजनेस के रिलेटेड, फाइनेंस के रिलेटेड मैं बहुत चीज़ें कवर करता हूँ अपने चैनल के ऊपर, तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। So the fifth one is spelling mistakes. तो आई एम श्योर कि तुम्हारे पास भी ऐसे कुछ वर्ड्स होंगे जो तुम इजीली बोल सकते हो बट लिख नहीं सकते, क्योंकि तुम्हें बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग स्पेलिंग लगती है वो, या फिर तुम्हें दिक्कत आती है कुछ स्पेलिंग्स लिखने में। तो भाई इस वाले में हमें क्या करना है, तुम जब भी कुछ टाइप कर रहे हो तो मेक श्योर करो कि तुम ऐसी कौन सी स्पेलिंग्स हैं जो बार बार यूज़ कर रहे हो बट तुम्हें दिक्कत आती है उसको लिखने में, तो उसको किसी एक पन्ने में लिख लो और उसको रिपीट करो बार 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 जब तक तुम्हें उसकी स्पेलिंग बिल्कुल करेक्टली आ नहीं जाती। तो गाइस ये थे कुछ मेरे टिप्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट उन लोगों के लिए जो लोग देने वाले हैं डुओलिंगो इंग्लिश एग्जाम। तो ये इफेक्टिव वे है प्रैक्टिस करने का, और प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस के बाद ही तुम्हें कॉन्फिडेंस आएगा ये एग्जाम देने का। ऑल राइट, सब्सक्राइब कर दो। Thank you, bye bye.